stock market का सबसे बड़ा Crash आने वाला है मार्च 2024 में। ये मैं नहीं कह रहा, बहुत सारे फेमस लोग कह रहे हैं जिनके ऊपर मैंने पर्सनली कुछ एनालिसिस भी करा सोशल मीडिया के ऊपर। उस एनालिसिस की मैं बात करूंगा और शेयर करूंगा आपके साथ। बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग है हम सभी के लिए। चलिए सबसे पहले उनमें से एक फेमस लोग का वीडियो देख लेते हैं, आपकी स्क्रीन पे है।
March 2024, biggest crash is coming. And the guys with the ETFs and mutual funds and all that, they're gonna stand over and bend up and kiss goodbye.
ये है हमारी one of the favourite book rich dad poor dad के ऑथर, जिन्होंने अपना ये प्रेडिक्शन दिया है कि मार्च 2024 में एक बहुत बड़ा Crash आने वाला है stock market में। मैंने बेसिकली क्या किया, ये सेम वीडियो डाला Instagram पे। जब मैंने Instagram पे सेम वीडियो डाला, मैंने देखा कि नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो रहे हैं, कि कितने लोग एक दूसरे को शेयर कर रहे हैं, हद तोड़ शेयर कर रहे हैं। मतलब इस तरीके से वायरल हुआ ये वीडियो कि मुझे रियलाइज हुआ कि या तो अभी आज के दिन लोगों के मन में बहुत ज्यादा फोमो है, या फिर उनका जो पोर्टफोलियो ऑलरेडी लग चुका है उससे रिलेटेड फियर बहुत ज्यादा हो रखा है, बिकॉज मार्केट हाई पे है। जब भी फियर हाई होता है और हमारे सामने कोई भी बंदा एक नेगेटिव बात करता है, हम उसे फैलाने की कोशिश करते हैं और कोशिश करते हैं कि हम ही क्यों डरे भैया, तू भी डर। यही हो रहा है सोशल मीडिया में। अगर हम इन ऑथर की बात करें तो पिछले 4 सालों से 5 सालों से हर साल ये प्रेडिक्ट करते हैं कि stock market का Crash आएगा। देखिए, अगर आप ये बोलोगे हर एक दिन आके कि शेयर आएगा, शेयर आएगा, शेयर आएगा, एक्चुअली किसी ना किसी दिन तो शेयर आ ही जाएगा। फिर कहोगे आप मैंने तो कहा था, भाई I know आपने कहा था, पर कब कहा था और कब शेयर आया उसके बीच में डिफरेंस भी तो देखने की इंपॉर्टेंस होती है। प्लस ऐसे किसी भी वीडियो के ऊपर मानते हुए अगर आपने अपने पोर्टफोलियो को एग्जिट किया, स्पेशली जहां पे और जिस तरीके से इंडिया का मार्केट प्लेस है आज के दिन, इतना फोमो होगा ना आपको कि आप पछताए नहीं पछतोगे। मतलब ये कि आपको काफी ज्यादा दिक्कत होगी अगर आप रैंडमली काम करोगे। पर हां, यहां पे मैं किसी प्रकार से ये नहीं कह रहा कि आपको अपने एसेट एलोकेशन को फॉलो नहीं करना। अगर आपके एसेट एलोकेशन कहता है कि आपका पैसा 40% डेट में होना चाहिए तो वो हमेशा होना चाहिए। अननेसेसरी ये सोचते हुए कि देखो मार्केट बहुत बढ़ रहा है और बढ़ते जाएगा, मैं अपने एसेट एलोकेशन जो मेरी रिस्क एपेटाइट के अकॉर्डिंग है उसके अगेंस्ट में काम कर लूं, वो आपके लिए बैकफायर करेगा। वैसे भी हम हमेशा कहते हैं जो आपकी पोर्टफोलियो की साइजिंग होती है, चाहे वो स्टॉक्स के पर्सपेक्टिव में हो, चाहे mutual fund के पर्सपेक्टिव में हो, चाहे एफडी या फिर डेट के पर्सपेक्टिव में क्यों ना हो, प्रॉपरली एलोकेशन होना चाहिए। फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल देता हूं, मैंने भी अभी रिसेंटली एक एफडी कराई है और उस एफडी में मुझे one of the highest rate मिला है। अगर आप चाहोगे कि एग्जैक्टली कौन सी एफडी है मैं आपको बता दूंगा, एक बार मुझे चेक करना पड़ेगा कि कंप्लायंस में से मुझे बताना अलाउ है या नहीं, पर अगर आप कहोगे तो आई विल ट्राई, मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। मुद्दे की बात यह है कि अगर आप समझ रहे हो आपके एसेट एलोकेशन को, एसेट एलोकेशन को मेंटेन कर रहे हो, तो अननेसेसरी ऐसे वीडियो देखते हुए जो बिना हाथ पैर के है, सपोज करते हैं यहां पे मार्केट अपना इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज 200 दिन के मूविंग एवरेज के नीचे जा चुका है, फिर आप समझ रहे हो कि यार यहां से मार्केट और भी टूट सकता है, मार्केट कमजोर है, हम नेगेटिविटी की बात करें, समझ सकते हैं। आज के दिन मार्केट 200 डे मूविंग एवरेज तो छोड़ो, 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर बहुत अच्छी तरीके से सस्टेन कर रहा है।
Economic factors globally and locally favour कर रहे हैं। I know volatility हमारे सामने है बिकॉज इलेक्शन का समय आने वाला है, वहां पे थोड़ी वोलेटिलिटी रहेगी, पर हमेशा आप समझिएगा जब मार्केट को टूटना होता है ना, वो इतना आपको बोलता नहीं कि मैं टूटा मैं टूटा, टूटना होता है टूट जाता है, जब तक आपको होश आएगा उससे पहले मार्केट आपको 20% नीचे मिलेगा। अभी जिस तरीके से डराया जा रहा है, अननेसेसरी डर के कारण अगर आपने काम किया तो बाद में पछताना पड़ेगा। ये मेरा व्यू है, आपका व्यू मेरे व्यू से अलग हो सकता है। जरूर अपने व्यू को कमेंट करिए कि आपको क्या लगता है कि क्रैश हो सकता है बहुत बड़ा आने वाले समय में या आने वाले महीने में। अपने व्यू को कमेंट करिए, पर थोड़ा सा लॉजिकली सोचने की कोशिश करिए, प्रॉपरली मार्केट को स्टडी करिए। अभी हम चलते हैं हमने नेक्स्ट पार्ट पर जिसका नाम है expectations from tomorrow's market. By the way, अगर आप एफडी के रिलेटेड भी वीडियो चाहते हो तो मुझे कमेंट में डाल के बता दीजिएगा। कल क्योंकि फ्राइडे है तो हम फ्राइडे को उस वीडियो को लाने की कोशिश करेंगे और बनाने की कोशिश करेंगे, बिकॉज फ्राइडे को हम अनंत का फंडा यूजुअली नहीं लाते, तो उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। अगर आप चाहते हो कि बने तो कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही आप में से काफी लोगों ने कल पर्सनल फाइनेंस की सीरीज के लिए कमेंट दिया है, बहुत इंटरेस्टिंग फीडबैक्स दिए, तरीके भी बताइए किस तरीके से हमें वीडियो बनाने चाहिए, सीरीज बनानी चाहिए, और आपकी बातों को सर आंखों पर रखते हुए इस कंप्लीट सीरीज में कहीं पे भी आपको अननेसेसरी ऐसा नहीं लगेगा कि भाई मैंने पर्सनल फाइनेंस की कोई चीज मिस कर दी या कोई पॉइंट नहीं बताया। कार बाय करने के क्या रूल होते हैं, घर बाय करने के क्या रूल होते हैं, गोल प्लानिंग कैसे होती है, पर्सनल फाइनेंस कैसे मेंटेन होता है, क्या होती है मिस्टेक्स, इंश्योरेंस में क्या क्या पॉइंट्स का ध्यान रखना होता है, पूरा का पूरा पर्सनल फाइनेंस जितना आपको जरूरत है सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट हम देना स्टार्ट करेंगे। Video series I think next week से आना स्टार्ट होगा, धीरे धीरे हम स्टार्ट करेंगे और जैसे हमारा फ्लो बन जाएगा काफी सारे series back to back videos आपको मिलते रहेंगे। एंड वी विल ट्राई कि आने वाले 45 डेज टू 60 डेज के बीच में ये complete as a course as a playlist आपको मिल जाएगी। अब बात करते हैं आज के मार्केट की। जनरल मार्केट ट्रेंड अभी अप ट्रेंड में है, पुट कॉल रेशियो 1 के आसपास है, काफी कंफर्टेबल है। एफआईएस और डीआईएस का डेटा चेकआउट करोगे तो कल के दिन यानी कि 14 फरवरी को एफआईएस ने अच्छा खासा माल बेचा जो नेगेटिव होता है, पर कभी भी एफआईएस की सेलिंग आए एक दिन आपको टेंशन नहीं लेनी चाहिए। मिनिमम टू मिनिमम 3 दिन तक बैक टू बैक सेलिंग आए तब आपके लिए प्रेशर का माइंड होता है और आपको थोड़ा सोचने की जरूरत होती है। और जिस तरीके का मार्केट आज के दिन का था, आज पॉजिटिव ही रहा होगा, बाइंग आई होगी, विच इज ओके. डीआईएस की बात करें तो उनकी तरफ से बाइंग आई थी। अगर आप प्रॉपरली डेटा देखोगे तो यहां पे बहुत अच्छा चार्ट पैटर्न बन चुका है। मार्केट ने आज बहुत अच्छी कैंडल बनाई है। ऑल्दो आज आपको लग रहा होगा कि ये कंफ्यूजिंग कैंडल है, हमने कल भी एक्सपेक्ट किया था कि कंफ्यूजिंग कैंडल बने, इनसाइड कैंडल ये थोड़ा सा होल्ड करे इस एरिया में, इट इज वेरी गुड. अभी भी मार्केट का जो बजट के दिन का हाई था वो मेजर रेजिस्टेंस रहेगा, 46,900 के आसपास के लेवल रेजिस्टेंस बने रहेंगे। और आज के दिन की मार्केट की बहुत अच्छी कैंडल है। 15 मिनट में अगर आप जाके देखोगे तो मार्केट में बीच में थोड़ा सा टाइम पास किया, यहां पे बिल्कुल होल्ड करा पर अच्छा मूव दिया। अब इस कंप्लीट सिनेरियो में मार्केट के लिए इमीडिएटली सपोर्ट हो जाएगा 45,800 का। कल के दिन हमें देखना क्या है, हमें कल के दिन सिर्फ इतना सा इंश्योर करना है कि क्या मार्केट 45,800 के ऊपर सस्टेन होकर क्लोज देता है या नहीं देता।
अगर यहां से मतलब जहां पे क्लोजिंग हुई है यहां से 200 पॉइंट या 100 पॉइंट नीचे भी आ जाता है, आपको टेंशन की बिल्कुल बात नहीं होती, बिकॉज बीइंग अ फ्राइडे कई बार ऐसा हो जाता है कि मार्केट थोड़ा सा रिटेस्ट कर जाए, थोड़ा सा कंफ्यूज कर जाए, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर कल ही मार्केट यहां पे क्रॉस करता है, एक अच्छे मोमेंटम से निकलता है पॉजिटिव साइड में, तो पॉजिटिव साइड के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा Bank Nifty कल के दिन। अगर नीचे रिटेस्ट करता है तो रिटेस्ट में भी पॉजिटिव साइड के लिए, और अगर फ्लैट ओपन होके एक रेंज बना के मूव करता है तभी पॉजिटिव साइड के लिए। मतलब ओवरऑल कल के दिन वापस से Bank Nifty मेन फोकस में रहेगा, पॉजिटिव साइड के लिए मेन फोकस में रहेगा। अगर जब तक मार्केट का 45,800 का लेवल नहीं करता है, इट्स एब्सोल्युटली ओके। अगर 45,800 का लेवल कट जाता है तो हम मान लेंगे कि अल्ट्रा शॉर्ट टर्म वाला हमारा जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था वो कट गया है, इट्स ओके। Nifty की बात करें तो Nifty के लिए इंपॉर्टेंट लेवल अब होने वाला है 21,775 के आसपास की रेंज। ये वाली रेंज जो होती ना, ये वाली रेंज अब मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, बिकॉज इसको बहुत अच्छी कैंडल से इसने क्रॉस किया है और ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगी। मार्केट क्या कल के दिन 22,000 के ऊपर सस्टेन करेगा, जाएगा, इसके चांसेस हाई है, पर क्या सस्टेन करेगा वो एक क्वेश्चन मार्क बना हुआ है। और अभी क्या हुआ है, ऑफ लेटली यूएस मार्केट बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था, इंडियन मार्केट रुका हुआ था। अब आने वाले कुछ दिनों में, 7 दिन, 5 दिन, 8 दिन में आप ऐसा देख सकते हो कि यूएस मार्केट थोड़ा सा अपना नेचुरल करेक्शन या जिगजैग कर जाए और Indian market compare to US market थोड़ा सा बेटर परफॉर्म कर जाए, तो वो हमारी एक्चुअल स्ट्रेंथ को प्रूव करेगा। देखिए, ये थोड़े से प्रिंसिपल्स होते हैं जो आपको ध्यान रखने चाहिए, जो आपको ऑब्जर्व करने चाहिए, जो आपको इंडिकेशंस देंगे कि मार्केट कहां पे जा सकता है। और जो हम इंडिया की स्ट्रेंथ की बात कर रहे हैं 2020 में, 2021 में, 2022 में, 2023 में, 2024 में भी क्या वो स्ट्रेंथ है? ऐसे कुछ जगहों पे जहां पे यूएस मार्केट बहुत अच्छा परफॉर्म कर गया, इंडियन मार्केट थोड़ा सा रुका, क्या वापस से इंडियन मार्केट उसे कैचअप कर पाता है? हर बार आपको ये टेस्ट में पता चलेगा कि क्या इंडियन मार्केट की स्ट्रेंथ अभी भी सस्टेन्ड है। कभी भी कॉम्प्लेसेंट मत होइएगा कि इंडिया का मार्केट है, इंडिया का तो चलेगा इससे क्या ही फर्क पड़ जाएगा। नहीं, पिछले 3 साल इंडिया का मार्केट बहुत अच्छा चला है, अभी भी उसे टेस्ट देना पड़ेगा और प्रूव करना पड़ेगा अपने आप को, तभी हमें कॉन्फिडेंस मिल पाएगा। तो इस चीज को हम ऑब्जर्व करेंगे साथ में आने वाले दिनों में। Happy learning, I will see you very soon. Unnecessary short मत करिएगा। अगर मैं पर्सनली शॉर्ट करने की कहीं पर सेटअप दिख जाता है, जैसे आज हमने बात करी थी इनसाइड कैंडल की, अगर आप यहाँ पे 5 मिनट की कैंडल पे जाके देखोगे स्पेशली Bank Nifty में, आपको बहुत सारी इनसाइड कैंडल्स मिली। ये यहाँ पे आपको परफेक्ट इनसाइड कैंडल का सेटअप मिला, इधर आपको इनसाइड कैंडल का सेटअप मिला। तो आज आपको काफी सारे इनसाइड कैंडल के सेटअप्स मिले थे। ये रहा इनसाइड कैंडल का सेटअप। सो इनसाइड कैंडल ने आज बहुत अच्छा काम किया और हमने एक्सपेक्ट भी किया था। तो अगर मुझे शॉर्ट करना पड़ा कल के दिन, तब भी मैं कैरी करके तो कभी नहीं आऊंगा और 50-60 पॉइंट के ऊपर का स्टॉप लॉस कभी भी नहीं रखूंगा। ये मेरा पर्सनल माइंडसेट है, आपका क्या है वो अपने हिसाब से प्रॉपरली स्टडी कर लीजिएगा। ओवरऑल चीजें हमने डिस्कस कर ली। Happy learning and I will see you very soon. Mutual funds में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो हमारी टीम के साथ तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट पर मिल जाएगा, एक फॉर्म भर दीजिएगा। वीकेंड आ रहा है, प्रॉपरली प्लान करना स्टार्ट करते हैं।